Hello and welcome guys to my YouTube channel. So आज का हमारा वीडियो होने वाला है electronic jewellery के ऊपर। सो ये कुछ कंपोनेंट है, सर्किट और रजिस्टर, ठीक है। आपके हिसाब से आपको जैसा लगता है वैसा आप यूज़ कर सकते हो। फॉर एग्जांपल के लिए मैं बना के दिखाया यहाँ पे एक, ये अपना कैपेसिटर है, ठीक है, कलर कोडिंग कैपेसिटर है ये, ठीक है। जैसे रजिस्टर होता है ना वैसे नॉर्मल कैपेसिटर अपना ऐसा होता है, ठीक है। इसका लुक उतना अच्छा नहीं है, इसलिए हमने यहाँ पे ये वाले कैपेसिटर यूज़ करेंगे, ठीक है। ये रजिस्टर है और ये एक सर्किट है। इसके जैसे सेम मेरे पास दूसरी सर्किट है, IR sensor की सर्किट है वो, तो मैंने वो यूज़ करी, मैं दिखाता हूँ जो मैंने बनाया, ठीक है। ऐसे कुछ कंपोनेंट से आप भी बना सकते हो। अगर आप ऑनलाइन ख़रीदोगे तो बहुत एक्सपेंसिव हो जाएगा वो, और ये रेयर है करके ऑनलाइन में मिलेगा भी नहीं, मिलेगा भी तो वेबसाइट पे मिलेगा, ठीक है। ये मैंने बनाया है। जो कैपेसिटर था यहाँ पे वो कैपेसिटर है ये वाला, अभी जो मैंने दिखाया था, उसके लेग को जो मैंने रोल कर दिया है, और वैसे ही रजिस्टर भी है और बीच में उसका सर्किट है, ठीक है। और जो लास्ट में है वो नॉर्मल जो कड़ी रहती है वो ये है, दूसरे earrings की मैंने लगा ली यहाँ पे, ऐसा लुक आ रहा है इसका। इसके बाद मैंने एक और चीज़ बनाई है, वो दिखाता हूँ। ये बनाया मैंने पहनने के लिए चेन, ठीक है। ये अपने अल्ट्रासोनिक सेंसर का सर्किट है, पहनने के लिए चेन, ठीक है। ये अपने अल्ट्रासोनिक सेंसर का सर्किट है, यहाँ पे रहते हो दो सेंसर, वो मैंने रिमूव कर लिए और इस साइड से यहाँ पे चेन डाल दिया, ठीक है। और एक मैंने जो बनाई है वो ये रिंग है, ब्लैक कलर की सर्किट है इसकी। नॉर्मल रिंग के ऊपर मैंने इसको एरालाइट से चिपका दिया, एरालाइट हार्ड रहता है बहुत, तो मैंने उसको चिपका दिया इससे, ठीक है।
ऐसा लुक आ रहा है इसका, ठीक है। ये सर्किट को मैंने निकाला है स्मार्ट वॉच के अंदर से। ये रही स्मार्ट वॉच। ऐसी एक वॉच थी मेरे पास जो कि ख़राब हो गई थी, तो मैंने उसको फेंकने के पहले उसका सर्किट और उसकी बैटरी निकाल ली थी, ठीक है। तो उसका सर्किट मैंने यहाँ पे यूज़ कर लिया अभी रिंग के तौर पर, ठीक है। और ये जो अल्ट्रासोनिक सेंसर है ये रियल में ऐसा दिखता है, ठीक है। ये अल्ट्रासोनिक सेंसर है। इसके ये दो जो सेंसर है दोनों मैंने रिमूव कर लिए और ये कनेक्टर पिन को भी रिमूव कर लिया। ये ऐसा है। ऊपर में दो होल पहले से रहते हैं इसके, तो उसी पे मैंने कड़ी अटका लिया, ठीक है। आपको जैसा लगता है अपने हिसाब से आप बना सकते हो। ये तो था मेरा आइडिया, ठीक है। आपके हिसाब से आप बना लो, आपको एकदम चीप प्राइस में मिल जाएगा, मतलब बन जाएगा आपका, अगर आप खुद से बनाते हो तो। अगर आप परचेस करने जाओगे तो बहुत कॉस्टली आता है ये। फॉर एग्ज़ाम्पल के लिए मैं आपको दिखा दूँगा यहाँ पे एक पिक, ठीक है।